हाई फ्रेंड्स वेलकन चैनल फैड कनेशा तो दोस्तो सर्वगुन संपन न मानी जाती है इन नाम वाली बहु ससुराल वालों की चमका देती है किसमत जी हा दोस्तो नाम के पहले अक्षर से किस भी वेक्षर के बविश्य सभाव पसंद ना पसंद तक के बारे में जाना जा स लगता है हर वेक्ति के लिए उसका नाम काफी खास होता है तो दोस्तो यदि आपका नाम तो इस अक्षर से शुरू तो नहीं हुआ है यानि कि आप लगी है तो दोस्तो आईए जानते है ऐसे कुछ बहु के बारे में जिनका अक्षर इस नाम वाले अक्षर से शुरू होता तो दोस्तो ये वीडियो शुरू कारने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राब आउशे करें और बेल आइकान प्रेस करके अल बटन पर क्लिक चरूर करें तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से तो दोस्तो नाम का पहला अक्षर हमारे व्यक्तितो और जीवन से जुड़े कई राज खोलता है जोती शास्तर के अनुसार हर अक्षर की अपनी विशेष्टा होती है हिंदु धर में तो नाम का पहला अक्षर बच्चे की कोंडली देकर डिसाइड किया जाता है यहाँ आप जानेंगे कि कुछ ऐसे अक्षर के बारे में जिनने से शुरू होने वाले अक्षर नाम की लड़किया किसमत के धनी मानी जाती है तो दोस्तो यह अच्छी बहू और अच्छी पतनी साबित होती है ससुरू वालों की किसमत चमका देती है तो दोस्तो आईए जानते है ऐसे कुछ लड़किया और बहू के बारे में जो आपकी ससुरू राल की किसमत चमका देती है तो दोस्तो नमबर एक जिन लड़ियों का नाम ए अक्षर से शुरूता है वो काफी खुश मिशा सबाव की होती है ये खुद भी खुश रहती है और साथी सभी को खुश भी रखने की पूरी कोशिश करती है इनके दिल में जुआता है ये वही करती है ये अपनी किसमत खुश्या ही खुश्या भी कहरती है ऐसा माना जाता है कि ये जिस घर में शादी करती है वहाँ धंधान्य की कभी कमी नहीं रहती है तो दोस्तो आपकी भी ये अक्षर आपका तो नहीं या आप किसी की बहुत नहीं तो आप बहुती लखी है तो दोस्तो नमबर दो जीन ल से जलदी हासिल होने के आथार रहते हैं यह संगर से घुराती नहीं है जिसगर में शादी करके जाती है वहा धन्धान्य में और तर्टी होने लगती है यह अच्छी बहु placesाबित होती है इन्हें ससुराल में खूप मान सनमान प्राप्त होता है तो दोस्तो आपका ये नام का अक्षर तो नोई यानि कि आप बहुती भागेशाली है तो दोस्तो नम्बर तीन जिन लड़कियों का नाम इल अक्षर से शुरू होता है उन्हें मालक्ष्मिक का रूप माना जाता है ऐसी लड़किया किसमत की धनी होती है अपने परिवार के लोग को लेकर काफी इमोशन होती है हर किसी को कुछ रखने की पूरी कोशिश करती है ये लाइप में अपने दम पर अलग पैचान बनाती है इन्हें समाज में खुब मान सनमान प्राप्त होता है जिस घर में शादी क करके जाती है वहां के लोग की किसमत जमका देती है तो दोस्तों इस तरह ये लड़किया और ये बहुए बहुती लखी और भाग्यशाली मानी जाती है तो दोस्तों आपके वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक शेराट कमेंट जरू कीजिएगा और कमेंट ब